नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे Worksheet नंबर 159। ये हमारी MATHEMATICS की Worksheet होने वाली है 2 फरवरी 2021 की। इधर अपने क्लास का सेक्शन, यहाँ अपना नाम और यहाँ पर अपने टीचर का नाम लिखना है। चलिए आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम घड़ी यानी क्लॉक के बारे में सीखने वाले हैं। हमारी Worksheet का टाइटल यानी शीर्षक है टिक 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 वन। ठीक है, चलिए इसको शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आइए आज हम अपना कार्य इस छोटी सी कविता से शुरू करें। तो यहाँ पर एक कविता दी हुई है, इसको पढ़ लेते हैं। घड़ी लगी दीवार पर टिक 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 चलती है, हर घंटे के बाद में डिंग डिंग करके बजती है। इसे देखकर पता है चलता कब खाना कब पढ़ना है, इसे देखकर पता है चलता कब उठना कब सोना है। तो ये देखिए घड़ी की बात कर रहा है कि जब घड़ी जो दीवार पर लगी होती है उसे देखकर हमें हमें पता चलता है कि कब कौन सा काम हमें करना होता है। ठीक है, एक यहाँ पर देखिए एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट होते हैं। यानी यदि मिनट हैंड यानी मिनट का जो हाथ होता है एक पर है तो इसका मतलब 5 मिनट है। ठीक है, तो एक बार हम घड़ी देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए ये घड़ी है। देखो बेटा, आमतौर पर एक घड़ी में 3 सुइयां होती हैं। वॉल क्लॉक की मैं बात कर रहा हूँ, जो दीवार पर घड़ी लगती है। ठीक है, उसमें से एक सबसे छोटी वाली जो सुई होती है वो किसकी होती है, वो आवर की होती है, यानी घंटे की सुई होती है। ठीक है, वो सुई जिस तरफ भी निशान कर रही होती है उतने घंटे हो गए होते हैं। जैसे मान लीजिए ये सुई 2 की तरफ निशान कर रही है, ये घंटे वाली सुई है, तो लगभग लगभग 2 बजे हुए हैं। ठीक है, फिर क्या है, एक होती है जो बड़ी वाली सुई होती है, जैसे मान लीजिए ये रही, ये कौन सी सुई होती है, ये होती है मिनट वाली, जो कि ये बताती है कि कितने मिनट हो गए हैं। ठीक है, और एक और होती है सेकंड वाली, ठीक है, जो तेज चलती है। फिलहाल यहाँ पर हम सेकंड वाली सुई की बात नहीं करेंगे क्योंकि उससे समय पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। आज हम दो ही सुइयों की बात करेंगे, घंटे की और मिनट की सुई। ठीक है, अब जो घंटे की सुई होती है छोटे वाली, हमें सीधा सीधा ये देखना है वो जिस भी नंबर की तरफ इशारा कर रही है उतने घंटे हो गए हैं। यहाँ पर जो छोटी सुई है वो 2 पर इशारा कर रही है, तो यानी 2 घंटे हो गए हैं, यानी 2 बजकर कुछ समय हुआ है। मान लीजिए इसको मैं बदलकर इस तरफ कर देता हूँ, छोटी वाली सुई को, यानी घंटे वाली सुई को। अब ये 8 की तरफ इशारा कर रही है तो यानी 8 बज गए हैं। ठीक है, अभी हम मिनट की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम घंटे की बात कर रहे हैं कि 8 बज गए हैं। अगर अब हम बात करते हैं मिनट की, ठीक है, अब ये देखिए कि यहाँ पर कितने नंबर है, यहाँ पर 1 से लेकर 12 तक नंबर है, लेकिन जो मिनट वाली सुई होती है, ठीक है, वो एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, 60 मिनट होते हैं। यानी जब मिनट वाली सुई पूरा घूम के एक चक्कर लगा लेती है तो कितने मिनट हो जाते हैं, 60 मिनट हो जाते हैं। ठीक है, तो अगर आप हिसाब लगाएं तो यानी जब मिनट वाली सुई एक नंबर आगे बढ़ती है, जैसे मान लीजिए 12 से 1 आगे जाती है, तो कितने मिनट होते हैं, क्या 1 मिनट होता है? नहीं, कितने मिनट होते हैं, 5 मिनट होते हैं।
ठीक है, तो यानी जब बारह से एक चली जाएगी तो पाँच मिनट हो जाएंगे, फिर दो पर चली जाएगी तो दस मिनट हो जाएंगे, तीन पर चली जाएगी तो पंद्रह मिनट हो जाएंगे, फिर बीस, फिर पच्चीस, फिर तीस, फिर पैंतीस, फिर चालीस, फिर पैंतालीस, फिर पचास, फिर पचपन और पूरा घूम के आ गई तो साठ मिनट। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ था, साठ मिनट ही लिखा हुआ था। यानी जब मिनट वाली सुई एक अंक आगे बढ़ती है तो पाँच मिनट होते हैं, ठीक है, और घंटे वाली सुई जब एक आगे बढ़ती है तो एक घंटा हो जाता है। आइए देखते हैं कुछ एग्जाम्पल हम यहाँ पर लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि मिनट वाली सुई यहाँ पर है, ठीक है, और घंटे वाली सुई यहाँ पर है, ठीक है। यहाँ पर जो है ये जो घंटे वाली सुई है वो तीन पर अभी पहुंची नहीं है, लेकिन पहुंचने वाली है, ठीक है। यानी घंटे कितने हुए हैं, पूरे पूरे तो दो ही हुए हैं, यानी दो घंटे हो गए हैं। और मिनट वाली सुई कहाँ तक आ गई, देखो बेटा मिनट वाली सुई बारह से शुरू होके पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, तो पचास तक पहुंच गई है, यानी टू आवर फिफ्टी मिनट्स हो गए हैं, यानी दो बजकर पचास मिनट हो गए हैं इस घड़ी में, ठीक है। तो इस तरीके से हमें समय देखना होता है। आइए अब हम इस Worksheet को कर लेते हैं, इसमें से आपको और अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर भी यही बात लिखी हुई है। हाँ बच्चों, हम घड़ी यानी समय की बात कर रहे हैं। आमतौर पर घड़ी में दो सुई होती हैं, बड़ी सुई मिनट की तथा छोटी सुई घंटे दर्शाती है। देखिए जैसा भी मैंने आपको बताया था, ठीक है, वो यहाँ पर भी यही बता रहा है कि मान लीजिए बड़ी सुई का स्थान यानी बड़ी सुई अगर एक पर है तो कितने मिनट हो गए हैं, पाँच मिनट हो गए हैं। और दो पर है तो कितने मिनट हो गए, दस पर। फिर तीन पर है तो कितने मिनट हो गए, पंद्रह पर। चार पर है तो बीस, फिर पाँच पर है तो पच्चीस मिनट हो गए, फिर तीस, फिर पैंतीस और फिर आठ पर है तो चालीस मिनट हो गए हैं, फिर ग्यारह पर है तो पचपन मिनट हो गए हैं और बारह पर है तो पूरे साठ मिनट हो गए हैं दोबारा से घूमकर, ठीक है। तो इस तरीके से मिनट की सुई को आप देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं कि समय पर काम करने के लिए बनाई गई तालिका को समय सारणी यानी टाइम टेबल कहते हैं। यानी जब आप एक ऐसी टेबल बनाते हैं जिसमें ये लिखा हो कि इतने बजे मुझे ये काम करना है, इतने बजे ये काम करना है, इतने बजे ये काम करना है, तो वो आपका क्या है, टाइम टेबल होता है, ठीक है। जैसे आपका स्कूल का भी टाइम टेबल होता है कि जैसे मान लीजिए आपका स्कूल सुबह आठ बजे शुरू होता है तो आठ बजे आपको प्रेयर करनी है, ठीक है। साढ़े आठ बजे पे आपकी पहली क्लास होगी, फिर साढ़े नौ बजे आपकी दूसरी क्लास होगी, फिर साढ़े दस बजे आपका लंच हो जाएगा, ठीक है, फिर ग्यारह बजे आपकी तीसरी क्लास होगी। तो इस तरीके से जब समय के साथ साथ आप ये बताते हैं कि आपको क्या काम करना है, वो क्या हो जाता है, आपका टाइम टेबल हो जाता है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं।
रश्मि ने अपने लिए एक समय सारणी तैयार की है, यानी रश्मि ने अपने लिए एक टाइम टेबल बनाया है। उसकी सारणी के अनुसार नीचे दिए गए कार्यों के समय को घड़ी में दर्शाइए। यानी रश्मि जो है वो कुछ काम करती है, उसका कुछ समय होता है। हमें यहाँ पर जो नीचे घड़ी बनी हुई है वो टाइम दिखाना है कि कैसे वो टाइम घड़ी में दिखेगा। जैसे एक उन्होंने दिखा रखा है कि साढ़े नौ बजे रश्मि को पढ़ना होता है, तो घड़ी में देखो साढ़े नौ उसने बजा रखे हैं। साढ़े नौ कैसे हैं कि नौ तो घंटे हो गए और तीस मिनट हो गए, ठीक है। तो नौ घंटे हैं तो, तो घंटे वाली सुई कहाँ पर आएगी, नौ पर आएगी, ठीक है। और तीस मिनट हो गए तो तीस वाली मिनट वाली सुई कहाँ पर आएगी, देखिए ऊपर हमने देखा था कि जब तीस मिनट होते हैं तो कहाँ पर होती है बड़ी वाली सुई, मिनट वाली सुई छः पर होती है। तो यहाँ पर उसने बड़ी वाली सुई यानी मिनट वाली सुई छः पर दिखा रखी है। आगे अगला देखते हैं कि एक बजा हुआ है, यानी जो छोटी सुई है घंटे वाली सुई यानी एक घंटा हुआ है, तो छोटे वाली सुई कहाँ पर आएगी, एक पर, ठीक है। और मिनट कितने हुए हैं, अब आप बोलोगे सर जीरो तो कहीं मिनट होते ही नहीं है। देखो बेटा, जब आपके पूरे साठ मिनट हो जाते हैं ना तो वो अगले घंटे के लिए जीरो मिनट हो जाते हैं, यानी साठ कहाँ पर होते हैं, बारह पर। तो हम यहाँ पर मिनट वाली सुई कहाँ पर आएगी, बारह पर, ठीक है। ये देखिए हमने एक बनाकर दिखा दिया है कि इस घड़ी में एक बज गए हैं। वैसे ही वो देखो यहाँ पर छः बजकर पैंतालीस मिनट पे उसका टाइम होता है कि वो टीवी देखेगी, ठीक है। तो यहाँ पर घंटे कितने हो गए, छः घंटे हो गए हैं। तो घंटे वाले सुई पहले छः पर दिखा देते हैं। ये देखिए छः पर हमने घंटे वाली सुई दिखा दी। फिर पैंतालीस मिनट और हो गए हैं। अब पैंतालीस मिनट कहाँ होते हैं, देखिए ऊपर हमने देखा था कि नौ पर जो है पैंतालीस मिनट हो जाते हैं, तो नौ पर हम इसको ले आते हैं। ये देखिए इस तरीके से कितना टाइम हो गया अब, छः बजकर पैंतालीस मिनट। फिर क्या है आखिरी में, नौ बजकर पंद्रह मिनट पर उसका सोने का समय हो जाता है। तो घंटे कितने हो गए, नौ, तो इसलिए छोटी वाली सुई हम नौ पर लेके जाएंगे। और मिनट कितने हो गए, पंद्रह, तो पंद्रह मिनट कहाँ होते हैं, तीन पर, तो मिनट वाली सुई हम यहाँ पर ले जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से आपकी घड़ी में समय आप देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लिखा है पहले नंबर पर, बच्चों आप सभी अपने प्रतिदिन के कार्यों की सारणी बनाइए तथा किन्हीं पांच कार्यों जैसे उठना, नहाना, पढ़ना, खाना, खेलना, सोना, टीवी देखना आदि के समय को घड़ी में बनाकर दिखाइए। देखिए आपको करना क्या है कि आपको अपना ही टाइम टेबल एक बनाना है और जैसे हमने ये वाला क्वेश्चन किया है ना, वैसे ही आपको अपने लिए करना है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये एक घड़ी है, ठीक है। आपका समय होता है जैसे उठना, ठीक है, उठना होता है सात बजे। मान लीजिए आप सात बजे उठते हैं तो सात कैसे दिखाएंगे घड़ी में, सबसे पहले आप घंटे वाली सुई दिखाएंगे, कितने घंटे हो गए, सात हो गए हैं, ठीक है। तो घंटे वाली सुई आपने यहाँ पर बना दी छोटे वाली। अब आपको मिनट वाली सुई दिखानी है तो कितने मिनट हुए हैं, जीरो मिनट हुए हैं। तो अगर या तो साठ मिनट हुए हो या जीरो मिनट हुए हो तो मिनट वाली सुई कहाँ पर होती है, बारह पर, ठीक है, तो इस तरीके से आप सात बजाकर दिखाएंगे। ये आपका एक हो गया। ठीक है, ऐसे ही आपको आपके पूरे दिन में कोई भी पांच कार्य आपको बताने हैं। ठीक है, जैसे उठना हो गया एक, ठीक है, उसके अलावा हम दूसरा काम लेते हैं, जैसे मान लीजिए नहाना। ठीक है, नहाना, तो नहा ले, मान लीजिए आप आठ बजे नहाते हैं। ठीक है, तो आठ आप कैसे दिखाएंगे, ये देखिए, सबसे पहले जो घंटे वाली सुई है, कितने घंटे हो गए यहाँ पर, आठ घंटे हो गए, तो घंटे वाली सुई को कहाँ ले जाएंगे, आठ पर। ठीक है, फिर मिनट वाली सुई कितने मिनट है, ज़ीरो मिनट है, तो मिनट वाली सुई को बारह पर ले जाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप ये अपना दूसरा काम दिखा सकते हैं कि नहाना हो गया। ठीक है, तीसरा काम देखते हैं। मान लीजिए आप खाना खाते हैं नौ बजकर पच्चीस मिनट पर। ठीक है, सुबह नौ बजकर पच्चीस मिनट पर आप खाना खाते हैं, तो इसको घड़ी में कैसे देखेंगे कि नौ बजकर पच्चीस मिनट हुए या नहीं हुए। सबसे पहले तो ये देखिए घंटे कितने हो गए, नौ घंटे हो गए, तो घंटे वाली छोटी सुई कितने पर जाएगी, नौ पर जाएगी। ठीक है, उसके बाद मिनट वाली सुई देखिए कितने मिनट हो गए, पच्चीस मिनट हो गए। मिनट वाली सुई कैसे चलती है, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, बीस मिनट और पच्चीस मिनट, यानी पच्चीस मिनट कहाँ हो जाएंगे, जब मिनट वाली सुई पाँच पर आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके से हम मिनट वाली सुई बना देंगे। देखिए नौ बजकर पच्चीस मिनट हो गए हैं। ठीक है, ये आपका तीसरा काम हो गया। एक और काम लेते हैं, जैसे पढ़ना हो गया आपका बारह बजकर पंद्रह मिनट पर। ठीक है, अभी देखिए कितने घंटे हो गए, सबसे पहले तो बारह घंटे हो गए। बारह घंटे कहाँ है, यहाँ पर, तो घंटे वाली छोटी सुई हम कहाँ ले जाएंगे, बारह पर। और मिनट कितनी हो गई, पंद्रह, तो पंद्रह मिनट कैसे दिखाएंगे हम, मिनट वाली सुई कहाँ ले जाएंगे, तीन पर। तो इस तरीके से ये मिनट वाली सुई हम दिखा देंगे। पंद्रह मिनट हो गए, तो बारह बजकर पंद्रह मिनट आप इस तरीके से दिखाएंगे। ये आपका चौथा काम हो गया। इसके बाद और क्या दिखा सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपका काम हो गया खेलने का दो बजकर तीस मिनट, यानी ढाई बजे। ठीक है, एक बजकर जब तीस मिनट होता है उसको डेढ़ बोलते हैं, और दो बजकर जब तीस मिनट होते हैं उसको ढाई बोलते हैं। ठीक है, तो ढाई बजे मान लीजिए आपका खेलने का समय हो गया, तो ढाई कैसे दिखाएंगे आप, यानी घंटे कितने हो गए, दो, तो छोटे वाली सुई कहाँ पर, दो पर। ठीक है, अब मिनट कितनी हो गई, तीस मिनट हो गई। ठीक है, तीस मिनट कहाँ होती है, जब मिनट वाली सुई छः पर आ जाती है तो तीस मिनट हो जाती है। तो इस तरीके से आप अपना खेलने का समय दिखा सकते हैं। जैसे मान लीजिए ढाई बजे अगर आपका खेलने का समय है तो, ठीक है, तो ये आपका पांचवा काम हो गया। इस तरीके से आपको अलग-अलग घड़ी बनाकर अपने अलग-अलग समय दिखाने हैं। चलिए आगे देखते हैं। फिर नंबर दो पर लिखा हुआ है कि गिनकर बताइए कि आप निम्नलिखित कार्य एक मिनट में कितनी बार कर सकते हैं। यानी वो आपसे पूछ रहा है कि आपको नीचे दिए गए काम करने हैं, ठीक है, और फिर ये बताना है कि एक मिनट में आप उसे कितनी बार कर पाए। देखिए एक मिनट आप कैसे पता लगाएंगे, यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना है आपकी घड़ी में सेकंड वाली सुई का। ठीक है, जब सेकंड वाली सुई पूरा एक चक्कर काट कर आ जाती है तो कितना टाइम हो जाता है, एक मिनट हो जाता है।
ठीक है, तो यहाँ पर आपको सेकंड वाली सुई का इस्तेमाल करना है। जैसे मान लीजिए सेकंड वाली सुई जब 12 पर आ गई तो आप ये काम करना शुरू कर देंगे और जब तक वो सेकंड वाली सुई पूरा घूम कर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 फिर दोबारा 11 और 12 तक नहीं आ जाती तब तक आपको वो काम करना है, तब एक मिनट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा यहाँ पर मैं सेकंड वाली सुई की बात कर रहा हूँ, वो तेज़ चलती है। ठीक है, तो आपको सेकंड वाली सुई 12 से शुरू करके दोबारा तक 12 जब तक नहीं आ जाती तब तक आपको ये काम करने हैं और फिर गिनना भी है साथ में कि आप ये काम कितनी बार कर पाए। जैसे देखिए ताली बजाना, तो जब 12 पर सेकंड वाली सुई आ जाती है तब आप ताली बजाना शुरू करेंगे और जब तक वो पूरा घूम कर दोबारा 12 पर नहीं आ जाती तब तक आप ताली बजाएंगे, तब एक मिनट हो जाएगा। ठीक है, और तब आपको ये बताना है कि आपने कितनी बार ताली बजाई। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कुछ कोई भी नंबर आ सकता है, आप अपना गिनकर यहाँ पर अपना नंबर लिखिए। ठीक है, वैसे ही फिर दोबारा जब बारह पर आती है आपको क्या करना है, एक जगह पर कूदना, यानी आपको उसी जगह पर कूदना शुरू कर देना है और फिर ये देखना है कि आप एक मिनट में कितना कूदते हैं। ठीक है, तीसरा काम क्या है, उठक बैठक करना। फिर आपको ये बताना है कि आप एक मिनट में कितने उठक बैठक कर सकते हैं, वो सब आपको यहाँ पर लिखना है। आप अपने आप करिए और इसको यहाँ पर लिखिए कि आप कितने कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे क्या करना है कि इस कार्यपत्रिका को करने में आपको कुल कितना समय लगा, घंटे और मिनट में उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है कि आप जब ये कार्यपत्रिका करेंगे, ठीक है, जब से शुरू हुआ है और तब से कार्यपत्रिका ख़त्म होती है, आपको ये बताना है कि कितना समय आपको इसको करने में लगा है। जैसे मान लीजिए आपको लगा है एक घंटा, ठीक है, एक घंटा पाँच मिनट। तो कुछ इस तरीके से आप ये आंसर अपना लिखेंगे। हो सकता है आपने कुछ ही मिनटों में कर दिया हो, जैसे सिर्फ दस मिनट लगे हो तो आप सिर्फ दस मिनट ही लिखेंगे। ठीक है, उसमें आप क्या लिखेंगे कि ज़ीरो घंटे और दस मिनट। तो इस तरीके से आपको ये अपना आंसर करना है। फिर क्या करना है आपको, अपनी गणित की अभ्यास पुस्तिका, आपकी गणित की जो वर्कबुक है उसमें पेज नंबर थर्टी सेवन और थर्टी एट भी इसी तरीके से आपको करना है।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।